असलाम लेकूम, मेरा नाम आमना उस्मान है, यह जो सुबा से स्पैट चल रहे है, ट्विटर पे और सोशल मीडिया में पूरी यह जो पूरा उद्मा खान का ट्रेंड कर रही है, इस के हवाले से मैं दो तीन बातें clarify करना चाहती हूँ, सबसे पहले जो मैं clarify करना चाहती कि उस्मान मलेक, माई हस्बंड, has nothing to do with मलेक रियाज हुसेन, he is not a part of his immediate family, यह सबसे पहले मैं clear करना चाहती हूँ, जो उनको यह सिरफ मलेक रियाज को मलाइन करने की कोशिश कर रहे हैं, इस अपरसनल स्पैट बट्वीन हसान खान न्याजी और मलेक रियाज हुसेन, वह सिर वह सिर्फ पैसे लेने के लिए यह सब कर रहे हैं, उन्होंने हमें अप्रोच भी किया कि वह लड़कियों को पैसे दे दे तो यह सारा मामला बंद हो जाएगा, विच वी रिफ्यूज क्योंके हम हाग पे हैं, सेकंडली, यह जो बात हुई है कि मैंने किसी घर के अंदर बा यह उन लड़कियों का घर नहीं था, मेरी 13 साल की शाजिशुदा जिंदगी को बचाने के लिए मैंने इस लड़की को रrepeated warnings दी थी, this was not the first time that I approached her, इसे पहले मैंने रrepeated warnings दी थी, मेरा एक 11 साल का बच्चा है, I'm sure जिन सब की उलादे हैं और जो औरते इस सब से गुजर नहीं है, they can completely understand what a wife goes through and how hard she tries to go till the last point to save her marriage, but I know मेरे हस्बंड की सबसे बड़ी गलती है, I know he is the person who is to be blamed the most, उसको तो मैंने छोड़ दी है, बात यह है कि यह जब वहाँ पे मैंने को फॉलो करके पहुंची, तो यह कह रही थी जह हम में इतकाफ से उठी है, यह कौन सा इतकाफ ह जिस पे तीन बिन लगातार, यह मेरे हस्बंड को रात को मिलती रही है, लगातार, मेरे पास प्रूफ है, यह एतकाफ पे बैटी, साड़े दस बचे इतकाफ से उठी है, साड़े यारा बज़े वहाँ पे कोकेन की लाइने और शराब हो रही थी, आपने अगर वीडियो द सिर्फ अपनी गर्ल्फरेंड को बचाने के लिए और खोश रखने के लिए और सिर्फ उनके लिए कुछ पैसे बनाने के लिए, यह पूरा पबलिसिटी स्टांट है, मैं सिर्फ आप लोगों को यह ख्लारिफाइ करना चाहती हूं, कि उनका मलिक रियास से कोई लेना देना इस से भी जाता तपाही करती है, I literally fail to understand, everybody knows their reputation, everybody knows what homewreckers they are, how can you even side with such women, they're homewreckers, 3-4 दफा देने के बावजूद, पांचवी, 4-5 दफा में एक्शन लिए, इस हालत में पकड़ता, कोई भी एक्शन लेता, I just want